हेलो फ्रेंज वेलकम बैक टो मैं चानल आज मैं आपके साथ चिकन के एक यूनिक रेसिपी शेर करने जारी हूं यह मिली खुद की इनोवेट की हुई रेसिपी है आइए इसके इंग्रेंस देख लेता है इसके लिए मैंने चिकन बॉनलेस यूज किया है बॉनलेस चिकन बहुत ईजली बखे जाता है इसमें साक्ष़ार कुछ जाते हैं इसने धे राष्टी भी लगता है यह तिस्पून रेच्र चिलीद पॉڈव ए जिंजर गालीक पेस्ट दिए अच्रसाय मिंच करके आ जिपित, र होंगे यह तर हम नुअ 2-3 आइप मिची होने के लिंगे पैन हमारा अच्छे से गरम हो चुका है अब मैं इसमें ओइल डालूंगी मैंने वास्टर डाल का यूज किया है आप चाहें तो कोई सा भी अपने पसंद का ओइल यूज कर सकते हैं अच्छे से गरम हो चुका है अब मैं इसमें चॉप किया हुआ अनियन और इसको अच्छे से फ्राइब करूंगी जब तक यह गोल्लें ब्राउन ना हो जाए अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रहे है तो प्लीज असे लाइक शेयर ज़रूर करें अगर आप मेरी चानल बे नए है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर आप मेरा अच्छे से गोल्लें ब्राउन हो चुका है अब मैं इसमें डालूगी रफ्ली चॉप किया हुए यूब किया त्रद्धा प्लेलय प्लेटेव चानल भूए लेट्धा उलाई। इसको नज़र उसको नाच्छे से प्रंद करें अश्य विल्ज करने काते है अगरां करीज अगरां हो चुके हैं अब मैं उसमें तालूगी गाजर और शिम्ला मिर्च करमने ब्लीज करादके इसको भी हम धोई लेके लिए एक से दो मिल्ट ले अची सफ्राइब करें लिगी हमारा अची सफ्राइब हो चुता है अब मैं इसमें डालूँगी चॉप किया हुआ स्प्रिंग हर्नियन इसको अची से मिक्स करेंगे अब मैं डालूँगी शॉल्ट एक तेस्ट अब डालें अब डालें हल्दी 1 टी स्पून रचिली बादर 1 टी स्पून अब तीखा आपने हिजाब से कम जाधा कर सकते हैं अगर आप तीखा ने खाते ता आप इसे किप भी कर सकते हैं अब मैं डालूँगी चिकन मसाला पाउडर और इसको अच्छे से मिक्स करूँगी मसाला जले ना इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा पानी आड करूँगी ताकि मसाला अच्छे से फ्राइ हो जाएं अब तक मसाला अच्छे से फ्राइ नहीं हो जाएं तक इसको छलाते रहें मैं इसमें मैं निट किया हुआ चिकन डालनी है और इसको अच्छे से मिक्स करेंगी पीच पीच में मैं इसको चलाती रहोंगी मैंने गैस का फ्लेम मीडियम रखा है अब इसको मैं दो से तीन मिनिट के करी मैं इसको ढग कर पकाऊंगी ताकि इसमें अच्छे से पानी इसका निकल जाए और वो चिकन के पानी से ही कि अगर आप लगता है कि पानी नहीं निकल रहा ता आपसमे थोड़ा सा पानी आट हाँ अब इसम भी इस लिट किया और वी इनचिली मैंने डाल दिया है और इसको अच्छी से मिक्स करें जो चिकन का जुट का जूट साथ उसे से वह पकरा है यह देखिए कितना इसका पानी निकल गया है इसी से वह पकरा यह यह चिकन की रेसिपी एकदम ड्राइ बनती है और यह गरम-गरम चापाथी कुल्चा नान यह सब के साथ खाने में बहुत तेस्टी लगती है अब मैं इसमें चॉप किया होगा धनिया डाल दोंगी और इसको मिक्स करूंगी चिकन हमारा पक चुका है अब बस इसको इसको ड्राइ जब तक यह ड्राइ नहीं हो जाता तक तक मैं इसको पकाऊंगी अब कर दोंगी अगर आपको मेरी रेसेपी पसंद आई तो प्लीजटे लाइक शेर जरूर करें थांक यू सो मच फर वाचिंग